अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। हम भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक है। तो आज का जो टॉपिक है ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक के बारे में I am sure बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा, उनको मेरी इस वीडियो से ही और मेरे टाइटल को देख के ही पता चला होगा फर्स्ट टाइम, और बहुत कम लोग होंगे जो इस बारे में जानते होंगे, इस बारे में उनको नॉलेज होगा। सो आज हम बात करेंगे Heart Attack in Cats. क्या cats को Heart Attack होता है या नहीं होता है, और अगर होता है तो आ, हमें कैसे पता चलता है, क्या सिम्टम्स होते हैं, उसका क्योर क्या है, उसका treatment क्या है। तो आज हम लोग इस बारे में बात करेंगे Heart Attack के बारे में। तो चलें, बहुत इन्फॉर्मेटिव आज की वीडियो होगी आप सबके लिए। तो चलें जी वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं काइंडली आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। मुझे बहुत ज़्यादा आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। तो चलें जी वीडियो स्टार्ट करते हैं। Cats में जो Heart Attack होता है ये एक बहुत ही बहुत ही सीरियस इशू है और Heart Attack की वजह से cats की डेथ हो जाती है। क्योंकि जब कैट को Heart Attack आ रहा होता है, ए, हम लोगों को, मेजॉरिटी लोगों को पता ही नहीं होता है कि कैट को Heart Attack आ रहा है। तो उस कंडीशन में कोई आ, उसके लिए जो है ना कोई treatment अवेलेबल नहीं होता उस टाइम पर, और कैट को प्रॉपर टाइम पर treatment ना मिलने की वजह से कैट की डेथ हो जाती है। और बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि Heart Attack के बाद कैट जो है वो सर्वाइव कर जाए या वो बच जाए, बहुत बहुत कम चांसेस होते हैं। Cats में Heart Attack का इशू तब होता है जब कैट के साथ कोई हार्ट डिजीज़ होती है या कोई इशू होता है हार्ट के साथ। Cats की हार्ट डिजीज़ को हम लोग दो कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे। एक होता है कंजेनिटल और एक होता है एक्वायर्ड डिजीज़ेस होती हैं। कंजेनिटल वो होती हैं कि बाय बर्थ कैट के साथ कोई इशू हो, कैट के हार्ट वॉल्व के साथ कोई इशू हो सकता है, वॉल्व्स जो हैं वो ब्लॉकेज हो सकती है, cats के हार्ट में कोई ट्यूमर हो सकता है या फिर आ, कोई होल हो सकता है कैट के हार्ट में, या मसल्स वीक हो सकते हैं, कुछ भी इशू हो सकता है बाय बट ये बाय बर्थ होता है तो इसको कंजेनिटल कहते हैं, हार्ट डिजीज़ कहते हैं। और cats के केस में ये काफ़ी रेयर होता है, बहुत कम चांसेस होते हैं कि इस तरह से हो। और जो सेकंड कैटेगरी है वो है एक्वायर्ड, और ज़्यादातर cats को एक्वायर्ड Heart Attack आता है और वो इस वजह से होता है कि या तो कैट के साथ कोई और इशू था, कोई बीमारी थी, आ, उस वजह से कैट को Heart Attack आया हो। और जो एक्वायर्ड Heart Attack होता है इसमें कैट की जो है वो डेथ हो जाती है। आप में से बहुत सारे लोग मुझे अक्सर क्वेश्चन करते हैं कि उन्होंने कमेंट किया होता है बहुत सारे लोगों ने कि हमारी कैट को पता नहीं क्या हुआ है, अचानक से उसकी डेथ हो गई है। वो अचानक से डेथ नहीं हुई होती है, उसमें भी Heart Attack आया होता है। मेजॉरिटी cats को Heart Attack ही आता है जब उनकी डेथ होती है, बस हम लोगों को पता नहीं चलता है।
हम बात करेंगे कि सिम्टम्स क्या होते हैं, हमें कैसे पता चलेगा कि कैट को Heart Attack आ रहा है। Cats में जो हार्ट डिजीज़ेज़ होती हैं इसको कहा जाता है, हार्ट डिजीज़ अगर है किसी कैट के साथ इसको कहते हैं साइलेंट किलर। क्योंकि हम इंसान जो होते हैं हमारे साथ कोई भी प्रॉब्लम होता है, कोई भी कहीं पेन हो रही है, कोई ब्रेथिंग इशू हो रहा है, सांस लेने में मसला हो रहा है, तो हम बता देते हैं। Cats इतनी मासूम होती हैं और बेज़ुबान होती हैं कि वो बता नहीं सकती हैं कि उनके हार्ट के साथ कोई मसला है। जब कैट को Heart Attack आता है हमें उसी टाइम पता चलता है कि कैट के साथ तो कोई इशू था, तो इसलिए हम इसको साइलेंट किलर का नाम देते हैं। और इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, सबसे जो मेन सिम्टम्स हैं जो सबसे पहले ऑब्जर्व किए जाते हैं, कैट को ब्रीथिंग इशू हो रहा होता है, कैट को सांस लेने में मसला हो रहा होता है, या तो कैट जो है ना उसको रुक रुक कर सांस आ रहा है, या एकदम से उसकी हार्ट बीट तेज़ हो रही है, या फिर उसकी एकदम से स्लो हो रही है, या कैट मुंह खोल कर सांस ले रही है, उससे सांस लिया नहीं जा रहा है। अ, एक तो ये सबसे जो है ना सबसे मेन सिम्टम ये होता है। और उसके अलावा कैट को ना चलने में प्रॉब्लम होती है, कैट जो है लिथार्जिक फील करती है, उसकी जो हाइंड लेग्स होती हैं यानी कि पीछे वाली लेग्स जो होती हैं cats की, और वो बिल्कुल पैरालाइज्ड एक तरह से हो जाती हैं, उनमें जान नहीं होती और कैट से चला नहीं जाता। ये बहुत ही मेन रीज़न, मेन सिम्टम्स होते हैं जिससे हमें पता चलता है कि डेफिनेटली कैट के हार्ट के साथ कोई इशू है, क्योंकि कैट का जो है हार्ट जो है वो प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं कर रहा है बाकी बॉडी में, जिस वजह से कैट को एक तो सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है और दूसरा कैट को जो उसकी हाइंड लेग्स जो हैं, जो उसके पीछे वाली लेग्स हैं, वो काम नहीं कर रही हैं। और क्या सिम्टम्स होते हैं अब हम उसकी बात करते हैं। Cats को Heart Attack सडनली आता है, तो उससे पहले आप ऑब्जर्व करेंगे कि cats में बहुत ज़्यादा वीकनेस हो रही है, कैट को बहुत ज़्यादा। सम टाइम cats में हम देखते हैं कि कैट जो है वो बिल्कुल चकरा कर गिर रही हैं और चक्कर आ रहे हैं, कैट से उठा नहीं जा रहा है, कैट खाना पीना बिल्कुल छोड़ देती है, उसकी भूख ख़त्म हो जाती है। और कैट जब कैट से सांस नहीं लिया जा रहा होता है हार्ट इशू की वजह से, तो कैट वॉमिटिंग भी करती है, क्योंकि cats जो हैं ये खांस नहीं सकती, कफिंग नहीं कर सकती हैं। तो जब उनको सांस लेने का प्रॉब्लम हो रहा होता है, जो एक बर्डन उनके रेस्पिरेटरी ट्रैक पे पड़ रहा होता है, वो उसको वॉमिट करके ही उस स्ट्रेस को निकालने की कोशिश कर रही होती हैं। तो इस कंडीशन में कैट अक्सर वॉमिट भी कर देती है। जैसे कि पहले मैंने आपको बताया कि कैट का हार्ट रेट जो है कभी बहुत इंक्रीज़ हो रहा होता है, कभी बहुत स्लो हो रहा होता है। Heart Attack की वजह से पूरी बॉडी में ब्लड जो है हर ऑर्गन को नहीं मिल रहा होता, जिस वजह से कैट का जो है फीवर एकदम से बहुत डाउन होना शुरू हो जाता है। और आपको जैसे कि पहले भी पता ही होगा कि कैट का अगर टेम्परेचर डाउन हो जाए तो उसमें कैट की डेथ हो जाती है।
तो कैट का एकदम से जो टेम्परेचर है वो भी डाउन होना स्टार्ट हो जाता है। पुअर उसकी ब्लड सर्कुलेशन की वजह से आप देखेंगे कि कैट के जो है गम्स जो हैं वो ब्लू होने लग जाते हैं, कैट के कान, नोज़ ब्लैक या ब्लू से होने लग जाते हैं। कैट की जो स्किन होती है उसका कलर चेंज होने लग जाता है क्योंकि ब्लड जो है वो प्रॉपर सप्लाई नहीं हो रही होती, प्रॉपर सर्कुलेट नहीं कर रहा होता है ब्लड, तो कैट का जो कलर है वो ब्लू या ब्लैकिश टोन में जा रहा होता है। उसकी स्किन का कलर, उसकी ज़ुबान, उसकी गम्स, उसके नोज़, उसके पॉज। अगर आपकी कैट के साथ कोई हार्ट डिजीज़ है, उसके साथ पहले से कोई हार्ट इशू है, तो आपको आप देखेंगे कि कैट जो है ना बहुत रेस्टलेस रहती है, कैट को सुकून कहीं नहीं मिल रहा होता है और कैट का एकदम से वज़न या तो बहुत बढ़ने लग जाता है या एकदम से बहुत वीक होने लग जाती है। तब भी आपको इस चीज़ पे कंसंट्रेट करना चाहिए कि कैट के साथ ये सब क्यों हो रहा है, उसके साथ क्या इश्यूज़ हैं, मेडिकल इशू हैं। कैट का जो एब्डोमिनल एरिया है, जो उसका पेट है, वो भी फूला फूल जाता है बहुत ज़्यादा। इस तरह के कोई भी सिम्टम्स देखते हैं अपने कैट में तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी कैट को फ़ौरन डॉक्टर के पास लेके जाएं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि cats में Heart Attack को हम लोग साइलेंट किलर कहते हैं, तो उससे बचने का एक ही रास्ता ये होता है, एक ही वे ये है कि आप अपनी कैट का जो है आ, हर सिक्स मंथ के बाद जो है प्रॉपर उसका चेकअप करवाएं और उसके सारे टेस्ट करवाएं, ताकि आपको पता चल सके कि कैट की जो है क्या कंडीशन है, सारे ऑर्गन जो है प्रॉपर वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो cats का जो है प्रॉपर सारे टेस्ट होने बहुत ज़रूरी हैं। अगर आप पहले से आपको पता होगा कि आपकी कैट के साथ कोई इशू है तो आप उसको क्योर कर सकते हैं, आप उसको ट्रीटमेंट उसका कर सकते हैं। लेकिन जब आपको ए, आप पहले से आपको पता ही नहीं होगा और आपकी कैट को सडनली Heart Attack आ जाएगा, उसके बाद फिर आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसके बाद बहुत कम चांसेस होते हैं कि आपका पेट जो है वो सर्वाइव करे और वो बच सके। अगर आप में से किसी की खुदा ना खास्ता किसी कैट की डेथ हुई, आपने देखा होगा कि कैट को मरने से पहले जो है वो फिट्स पड़ रहे होते हैं कैट में, और जब कैट को Heart Attack आता है तो वो एकदम से बहुत तेज़ कैट को फिट्स आ रहे होते हैं और कैट का जो आई बॉल होता है ना वो बाहर की तरफ आना शुरू हो जाता है, मतलब वो काफ़ी फूलना शुरू हो जाता है ये आई बॉल जो होता है कैट का। तो वहाँ से हमें पता चल जाता है कि कैट को इस टाइम Heart Attack आ रहा है। आप अपनी कैट को कोशिश किया करें, सब लोग जिन्होंने रखी है उनको बहुत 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 प्यार दें, जैसे आप अपने बच्चों को प्यार देते हैं, और उनको जितना हो सके कंफर्टेबल एनवायरनमेंट प्रोवाइड करें और ज़्यादा से ज़्यादा उनको स्ट्रेस फ्री रखने की कोशिश करें। Heart Attack के कॉजेज़ क्या होते हैं? अगर हम कॉजेज़ की बात करें तो Heart Attack जो है, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि बाय बर्थ कोई इशू भी हो सकता है या एक्वायर्ड हो सकता है, या तो आपकी कैट बहुत ज़्यादा ओवरवेट हो गई है, कैट को ओवरवेट होने से भी कैट में जो है आ, कैट को Heart Attack का जो आ सकता है। अगर आपकी कैट बहुत स्ट्रेस में रहती है कैट को तब भी Heart Attack हो सकता है। आपकी कैट को थायराइड है, थायराइड की वजह से भी Heart Attack आ जाता है। कैट को अगर जॉन्डिस हो गया है तो जॉन्डिस में भी Heart Attack आ जाता है।
जॉन्डिस पे भी मैं इंशाल्लाह वीडियो एक बनाऊंगी, प्रॉपर डिटेल में कैट जॉन्डिस पे वीडियो मैं बनाऊंगी, जिसको हम यरकान कहते हैं। एंड यस, कैट को यरकान भी होता है, उसमें तो आ जाया करता है Heart Attack. अगर कैट को एनीमिया है तब भी कैट को Heart Attack आ जाता है। अगर कैट की एज ज़्यादा हो गई है तब बहुत ज़्यादा रिस्क होता है कैट को Heart Attack आने का। या फिर अगर कैट के हार्ट में कोई ट्यूमर है तब भी कैट को Heart Attack आ जाता है। तो मल्टीपल रीज़न होते हैं Heart Attack आने के। अब बात करते हैं डायग्नोसिस की। तो जब आपको कोई डाउट फील हो रहा है या आपके कैट को आपको लग रहा है कि इसके साथ कोई इशू है, तो आप उसको फ़ौरन अपने वेट के पास लेके जाएं। वेट सबसे पहले उस कैट का जो है वो ब्लड प्रेशर चेक करेंगे और उसकी हार्ट बीट चेक करेंगे स्टेथोस्कोप के साथ। उसके बाद कैट के जो है वो यूरिन और ब्लड सैंपल्स लिए जाएंगे ताकि कैट का थायराइड टेस्ट किया जा सके, एनीमिया टेस्ट किया जा सके और कुछ चेस्ट एक्सरेज किए जाएंगे, रेडियोग्राफी से कहा जाता है। और और भी कुछ टेस्ट होते हैं जो डॉक्टर्स करते हैं जिस वजह से पता चलता है कि कैट के हार्ट के साथ कोई इशू तो नहीं है, हार्ट प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, या कैट को Heart Attack तो नहीं आया या आने वाला है। और जब ये सब टेस्ट हो जाते हैं तो उसके अकॉर्डिंग जो है फिर डॉक्टर ट्रीटमेंट करते हैं। लेकिन आ, हम लोगों को अनफॉर्चुनेटली जब कैट का पता चलता है कि कैट को Heart Attack आ रहा है, उसके बाद हमारे पास बहुत कम टाइम होता है अपने पेट को संभालने का, उसका ट्रीटमेंट करने का, क्योंकि जैसे ही कैट को Heart Attack आता है उसके बाद उसके सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम होती है, उसकी सांस बिल्कुल स्लो होना शुरू हो जाती है। तो उस कंडीशन में कैट को फ़ौरन ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है और cats के लिए यहाँ पे इतनी फैसिलिटीज़ तो होती ही नहीं है कि फ़ौरन से ऑक्सीजन उनको प्रोवाइड की जाए, कैट की जान बचाई जा सके। ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो ट्रीटमेंट में अगर तो Heart Attack cat को आ गया है तो उसके बाद बहुत कम चांसेस हैं कि कैट सर्वाइव करे। लेकिन अगर पहले से आपको पता चल गया है कि कोई कैट के हार्ट के साथ इशू है तो फिर उसका आपको सारी ज़िंदगी उसका ट्रीटमेंट करना पड़ेगा और अपने कैट को आप जितना हो सके आप कंफर्टेबल एनवायरनमेंट उनको प्रोवाइड करें। और इस केस में cats के लिए ट्रीटमेंट से ज़्यादा प्रिवेंशन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप पहले से ही कैट पे नज़र रखें, उसके टेस्ट करवाएं ताकि आपको पता चलता रहे कि कैट के साथ कोई इशू तो नहीं है, खुदा ना खास्ता आगे भी कोई इशू ना बने। सो, आज की वीडियो में मैंने आपको cats के जो Heart Attack से रिलेटेड सब कुछ बता दिया है। अगेन मैं आपसे कहना चाहूँगी कि हमारे यहाँ ज़्यादातर जो डेथ्स होती हैं cats की वो Heart Attack की वजह से ही होती हैं और ये एक ऐसा टॉपिक है जिससे बहुत सारे लोग जो हैं वो अनअवेयर थे एंड I thought कि मुझे आप सबको बताना चाहिए cats के साथ भी ये इशू होता है। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा। मिलूंगी मैं आपके साथ अब नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।